मैंने लापरवाही बरती, मैं जानकार नहीं था, समय रहते नहीं चेता और मेरी सेहत खराब हो गई। मैंने अपने बहुत से करीबियों को अक्सर ये कहते सुना है, शायद इसी वजह से मैं देश और दुनिया के नामी गिरामी डॉक्टरों से बीमारियों और मेडिकल ताने बाने की जानकारी लेकर नया इंडिया अखबार के ज़रिए आपको देता रहा हूँ। नया इंडिया को लगता है कि यदि हिंदी भाषी गांव, शहरों, कस्बों के परिवारों में अपनी भाषा में जानकारी मिले तो भला होगा। मेडिकल इलाज के बेइंतहा खर्च, परेशानियों, शरीर की व्याधियों के बीच लोग समझदार रहेंगे। इसलिए नया इंडिया और मेरा मकसद है कि अपनी भाषा में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सही मेडिकल जानकारी पहुंचे। जितना संभव हो प्लीज़ यह वीडियो उन लोगों को शेयर करें जिनकी यूट्यूब की आदत नहीं है। नमस्ते, आज बात करते हैं किडनी में खराबी की। यदि समय रहते किडनी खराब होने का पता नहीं चला तो ज़िंदगी भारी खतरे में पड़ जाएगी। किडनी खराब होने पर हमारे पास ज़िंदगी जीने के लिए केवल दो ऑप्शन होते हैं, डायलिसिस या ट्रांसप्लांट। अगर डायलिसिस की नौबत आई तो कम से कम एक सप्ताह में दो दफ़ा डायलिसिस कराना होगा, यानी कि महीने में तीस से चालीस हज़ार का खर्चा। और अगर दूसरा ऑप्शन यानी किडनी बदलने या ट्रांसप्लांट पे गए तो इसके लिए अपने रिश्तेदारों का मुंह ताकिए। ऐसे में ज़्यादातर रिश्तेदार तो फ़ोन उठाना ही बंद कर देते हैं कि कहीं आप उनसे किडनी ना मांग लें। रिश्तेदारों से किडनी ना मिले तो अस्पतालों में कैडेवर किडनी यानी मरे हुए आदमी की किडनी के लिए अपना नाम लिखवाइए, जिसकी लाइन इतनी लंबी होती है कि कब नंबर आएगा भगवान जाने। ऐसी किसी भी स्थिति से बचने के लिए हर व्यक्ति को इस बीमारी की यह जानकारी होनी चाहिए कि किडनी क्यों ख़राब होती है और ख़राब होने पर हमें क्या करना चाहिए जिससे डायलिसिस या ट्रांसप्लांट की नौबत ना आए। एक बात और, किडनी ख़राब होने की कोई उम्र नहीं है, यह किसी भी उम्र में ख़राब हो सकती है। मैंने छोटे बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक की किडनी ख़राब होते देखी है। किडनी ख़राब होने पर ज़िंदगी खतरे में क्यों पड़ जाती है, यह समझने के लिए हमें जानना होगा कि किडनी काम क्या करती है। मेडिकल साइंस के हिसाब से किडनी हमारी बॉडी से टॉक्सिक केमिकल्स और एक्स्ट्रा पानी को पेशाब के जरिए बाहर निकालती है। शरीर में इलेक्ट्रोलाइट्स यानी कि सोडियम, पोटेशियम और फास्फोरस जैसे मिनरल्स का बैलेंस ठीक रखती है। इसके अलावा ब्लड प्रेशर ठीक रखने के लिए रेनिन एंजाइम, खून बनाने के लिए एरिथ्रोप्रोटीन और हड्डियों की मजबूती के लिए विटामिन डी मेटाबॉलिज्म एक्टिव करती है। अब कैसे पता चले कि किडनी खराब हो गई है या किडनी में खराबी शुरू हो गई है? तो किडनी के बारे में कहा जाता है कि यह बहुत ही एडॉप्टेबल ऑर्गन है। छोटी मोटी खराबी का तो शरीर को पता ही नहीं चलने देती। यही कारण है कि जब किडनी में खराबी की शुरुआत होती है तो इसका कोई भी लक्षण नहीं उभरता। जब ये 70 परसेंट के करीब खराब हो जाती है तो शरीर पर इसके लक्षण उभरने शुरू होते हैं, जैसे कि हाई ब्लड प्रेशर, वजन घटना, कमजोरी, थकान, जी मिचलाना, भूख न लगना, मुंह का टेस्ट चले जाना, बार बार बाथरूम जाना, पैरों में सूजन यानी कि एडिमा, मसल क्रैम्प्स, नींद ना आना, सोचने में परेशानी और ज़्यादा गंभीर मामलों में तो सांस फूलने के साथ सीने में दर्द भी होने लगता है। अगर किडनी की खराबी की बात करें तो किडनी दो तरह से खराब होती है। एक को एक्यूट खराबी और दूसरे को क्रोनिक खराबी कहते हैं। मेडिकल भाषा में क्रोनिक खराबी को सीकेडी भी कहा जाता है। अगर अब इन दोनों के अंतर को समझें तो एक्यूट खराबी रिवर्सेबल है, यानी कि ठीक हो जाती है, जबकि क्रोनिक खराबी ठीक नहीं होती, यह याद रखें। एक्यूट खराबी तब आती है जब किसी वजह से किडनी में ब्लड सप्लाई रुक जाती है। ऐसा हार्ट अटैक, लीवर के काम ना करने, ज़्यादा खून बहने, प्रोस्टेट बढ़ने से यूरिन रुकने, यूटीआई या सेप्सिस इत्यादि की वजह से होता है। कई बार ऑटो इम्यून डिजीज़ से भी किडनी सेल्स डैमेज होने लगते हैं, जिसकी वजह से किडनी में एक्यूट खराबी आ जाती है। महिलाओं में ज़्यादातर प्रेगनेंसी के दौरान ऐसा होता है। प्रेगनेंसी में होने वाले कॉम्प्लिकेशनों की वजह से थोड़े समय के लिए उनकी किडनी काम करना बंद कर देती है। इसे भी एक्यूट श्रेणी में ही रखते हैं, लेकिन ये सब समय पर इलाज से ठीक हो जाता है। किडनी में क्रोनिक खराबी के कारणों की बात करें तो ये हाई ब्लड प्रेशर और डायबिटीज़ को इग्नोर करने से आती है। लंबे समय तक इनका इलाज ना कराने से व्यक्ति क्रोनिक किडनी डिजीज़ का शिकार हो सकता है। इसके अलावा नेफ्रॉन्स यानी कि किडनी की फ़िल्टर करने वाली इकाइयाँ, पॉलीसिस्टिक किडनी डिजीज़, यूटीआई यानी यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन, लूपस हेपेटाइटिस और एड्स जैसी बीमारियाँ भी क्रॉनिक किडनी डिजीज़ के लिए जिम्मेदार होती हैं। पैदा होते समय कुछ बच्चों के यूरिनरी ट्रैक में रुकावट होने से ये आगे चलकर सीकेडी यानी कि क्रोनिक खराबी में बदल जाती है। अगर जन्म के समय डॉक्टर सर्जरी से इसे ठीक कर दें तो वे इससे आसानी से बच सकते हैं। बहुत से लोगों को यह समस्या लंबे समय तक पेन किलर लेने, लेड या अन्य टॉक्सिक केमिकल्स के एक्सपोजर से भी हो जाती है। अब सवाल है कि किडनी की खराबी या बीमारी कंफर्म कैसे होती है? तो इसके लिए डॉक्टर मरीज की फैमिली और मेडिकल हिस्ट्री जानने के बाद कुछ टेस्ट कराते हैं, जैसे केएफटी, यूरिन एनालिसिस और अल्ट्रासाउंड। केएफटी यानी कि kidney function test, blood test में क्रिटिनाइन, यूरिया और इलेक्ट्रोलाइट्स का लेवल रेंज से बाहर होने का मतलब है कि किडनी में खराबी आ गई है। यूरिन एनालिसिस टेस्ट से पता चलता है कि यूरिन में प्रोटीन लीकेज या इन्फेक्शन तो नहीं है। इन्फेक्शन होने की स्थिति में यूरिन एनालिसिस टेस्ट में पस सेल्स आने लगते हैं। अल्ट्रासाउंड से पता चलता है कि किडनी कितनी श्रिंक हो गई या इसका आकार अभी सामान्य ही है। बहुत से मामलों में किडनी श्रिंक होने से भी व्यक्ति सीकेडी का शिकार हो जाता है। अगर किडनी में एक्यूट खराबी है तो 90% चांस ठीक होने के होते हैं, लेकिन इसके लिए ये ज़रूरी है कि आप सीधे नेफ्रोलॉजिस्ट के पास जाएं, किसी नीम हकीम, बाबा या झोला छाप डॉक्टर के चक्कर में ना पड़ें। इस सिलसिले में मैंने मेदांता the Medicity के senior nephrologist doctor Dinesh Yadav से बात की तो उन्होंने बताया कि इसमें खराबी के कारणों का इलाज किया जाता है। उदाहरण के लिए यदि खराबी दवा के साइड इफ़ेक्ट या इन्फेक्शन से आई है तो उस दवा को बंद करके इन्फेक्शन का इलाज करते हैं। जैसे जैसे इन्फेक्शन ठीक होता है किडनी भी ठीक होने लगती है। इसमें कुछ सप्ताह या महीने लग सकते हैं, लेकिन ये ठीक हो जाती है। एक बात और, एक्यूट मामलों में जितना ज़रूरी इलाज है उतना ही ज़रूरी है खान पान और लाइफ स्टाइल बदलना। इसके तहत प्रोटीन, सोडियम, पोटेशियम और शुगर इत्यादि को बंद करना पड़ता है या बहुत कम करना पड़ता है। साथ ही डॉक्टर मरीज के लिए पानी सीमित कर देते हैं, उसे दिन में एक या डेढ़ लीटर पानी ही पीना है। जल्द ठीक होने के लिए रोज़ाना 45 मिनट टहलना, डीप ब्रीदिंग बहुत ही फ़ायदेमंद है। एक बात और, किडनी में खराबी की पुष्टि होते ही स्मोकिंग और शराब पीना छोड़ दें, अन्यथा एक्यूट को क्रोनिक होने में देर नहीं लगेगी। अब बात करते हैं किडनी की क्रोनिक खराबी के इलाज की। इसमें मरीज के पास केवल दो विकल्प होते हैं, डायलिसिस या ट्रांसप्लांट। लेकिन नेफ्रोलॉजिस्ट की सलाह पर लाइफस्टाइल मैनेज करके और कुछ दवाइयों के सहारे आप इन दोनों से लंबे समय तक बचे रह सकते हैं। लेकिन ये मानिए कि ये है तो एंड स्टेज किडनी डिजीज़ ही, इसलिए बाद में डायलिसिस की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी। यह ज़रूरत कब पड़ेगी, यह पेशेंट की ओवरऑल हेल्थ पर निर्भर होता है। डायलिसिस ऑलमोस्ट दो से तीन घंटे का प्रोसेस है, जिसमें एक मशीन के ज़रिए शरीर से टॉक्सिक एलिमेंट और एक्स्ट्रा पानी बाहर निकालते हैं। जो मरीज हॉस्पिटल नहीं जाना चाहते वो घर पर भी पेरिटोनियल डायलिसिस करके इस समस्या का सामना कर सकते हैं। यह प्रोसेस सस्ता और समय बचाने वाला है। अब आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि डायलिसिस के सहारे कितने दिन। जब इस बाबत मैंने डॉक्टर यादव से बात की तो उन्होंने कहा कि मैं ऐसे बहुत से मरीजों को जानता हूँ जो 10 साल से ज़्यादा समय से डायलिसिस पर हैं, लेकिन इसमें जीवन कैदी जैसा हो जाता है और इन्फेक्शन से बचने के लिए भी बहुत ज़्यादा हाइजीन की ज़रूरत पड़ती है। इसलिए ज़्यादातर डॉक्टर ट्रांसप्लांट की ही सलाह देते हैं, जिससे मरीज सामान्य जीवन जी सके। ट्रांसप्लांट में करीब 10 लाख का खर्च आता है और पेशेंट को किडनी रिजेक्शन रोकने के लिए लाइफ टाइम कुछ दवाइयाँ लेनी पड़ती हैं। किडनी ट्रांस के बारे में बड़ी भ्रांतियाँ हैं। कुछ लोग कहते हैं कि केवल उसी ब्लड ग्रुप की किडनी चाहिए जो मरीज का है, लेकिन आज की तारीख में किसी दूसरे ब्लड ग्रुप की किडनी भी आसानी से लगाई जा सकती है, हालांकि इसका खर्च थोड़ा ज़्यादा आता है। सगे भाई बहन या किसी रिश्तेदार की किडनी मिल जाए तो बेहतर होता है, क्योंकि टिश्यू मैच होने से इसमें रिजेक्शन के चांस कम हो जाते हैं। यदि आपके पास कोई डोनर नहीं है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं, इसके लिए भी एक रास्ता है। आप किसी बड़े अस्पताल के नेफ्रोलॉजी डिपार्टमेंट में अपना रजिस्ट्रेशन करा दें। वहाँ पर एक कैडेवर किडनी विभाग होता है, जिसमें आपको अपने सारे डॉक्यूमेंट दाखिल करने पड़ेंगे। जागरूकता बढ़ने की वजह से आज बहुत से लोग ऑर्गन डोनेट करते हैं। मेरे एक खास दोस्त इसी प्रोसेस से किडनी लेकर करीब आठ साल से पूरी तरह स्वस्थ लाइफ जी रहे हैं। अंत में मैं यही कहूँगा कि यदि किडनी में खराबी की पुष्टि हो गई है तो नेफ्रोलॉजिस्ट की बात मानें, कभी भी किसी नीम हकीम या झोला छाप डॉक्टर के चक्कर में ना पड़ें। उम्मीद है किडनी को लेकर कुछ जानकारी बनी होगी। आपसे अगले एपिसोड में मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद, नमस्कार।